हाय बच्चों, आरी welcome back to the channel. So आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो बहुत बड़ा अपडेट है एक्चुअली ट्वेंटी सिक्स को, आ, मतलब DU का वैसे इसके लिए ऑफिशियल नोटिस भी आया था और ट्वेंटी सिक्स को that is कल जो है DU ने अपना Phase 2 शुरू कर लिया था, पर बहुत सारे बच्चों के इंक्लूडिंग मी Phase 2 हम लोग फिल नहीं कर पा रहे थे। इसके लिए मैंने आपको नोटिफाई करने के लिए एक शॉर्ट भी बनाया था एंड I told you कि अभी वो नहीं ओपन हो रहा है, बट जैसे ही होगा I let you know. But then उसके बाद में आई रियलाइज कि बहुत सारे बच्चे जो है वो over a period of time एक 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 करके वो preferences फिल कर पा रहे थे, तो हो सकता है कि वो एक साथ इतनी भीड़ आ गई उसकी वजह से नहीं फिल कर पा रहे हो हम कल। तो अभी क्योंकि पोर्टल एकदम खुल गया है और आप अपने preferences फिल कर सकते हो, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको एक बार step by step guide कर दूं कि कैसे आप अपने preferences को फिल कर पाओगे। तो अभी यहाँ पर नौ स्टेप का ये पूरा एक प्रोसीजर है। प्रोसीजर को अच्छे से समझेंगे तो कोई गलती नहीं करेंगे, तो बाद में हमारे को कोई इशू नहीं रहेगा, है ना, ऐसा। तो सबसे पहले तो आपको अपने क्रेडेंशियल्स के साथ में लॉगिन करना है। नाउ मैंने किसी बच्चे के क्रेडेंशियल्स यहाँ से उठाए हुए थे, बट दिक्कत ये है कि हम लोग वो शो नहीं कर सकते और साथ ही साथ में किसी बच्चे के लिए मैं preferences भर दूँ तो थोड़ा ऐसा हो जाता है। तो इसके लिए आपको अपने क्रेडेंशियल्स के साथ में क्या करना है, लॉगिन करना है। जैसे ही आप लॉगिन करते हो आपको पता चल जाएगा, मतलब आपका फेज़ वन अगर फिल्ड नहीं है तो आपको पहले फेज़ वन फिल करना है। बहुत सारे बच्चों को ये कंफ्यूजन था और at the back of my mind मैंने भी ये सोचा था कि preferences आने के बाद में फेज़ वन जो है वो DU बंद कर देगा, बट फेज़ वन जैसे जिसे हम registration कहते हैं, वो registration वाला फेज़ दस अक्टूबर तक खुला रहेगा। तो आपका अगर फेज़ वन ऑलरेडी फिल्ड नहीं है, आपने अभी रजिस्टर नहीं किया है, तो आप रजिस्टर कर लीजिए सबसे पहले। तो फेज़ वन में आपको registration करना है, जिसका प्रोसीजर का वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ। जैसे आपने रजिस्टर कर लिया, उसकी फीस वगैरह दे दी, अब आप Phase 2 पे क्लिक कीजिए। आप जैसे Phase 2 पे क्लिक करेंगे आपको जो डैशबोर्ड दिखेगा उस पर आपको चार चीजें देखने को मिलेंगी ऊपर हेड पे। एक तो सब्जेक्ट मैपिंग आ रहा है, प्रोग्राम एलिजिबिलिटी आ रहा है, प्रेफरेंस सिलेक्शन और प्रीव्यू preferences, ये चार चीजें आपको वहां पर देखने को मिलेंगी। बाय डिफॉल्ट आप सब्जेक्ट मैपिंग पर पहुंच जाएंगे। आपको यहाँ पर सबसे पहले ऊपर आपके क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स जो है वो शो किए जाएंगे। अगर बाय चांस कोई गलती या कुछ आपको वहां दिख रहा है तो आप उसको पहले एक बार चेक कर लीजिए और चेक करके वहां पर आप उसे कंफर्म कर लीजिए। जैसे ही आपने वहां पर कंफर्म किया, आपको नीचे एक और सेक्शन दिखेगा मैपिंग वाला। अब यार DU ने अपनी एलिजिबिलिटी में प्राइमरी एलिजिबिलिटी ये बताई थी कि जो भी बच्चा हमारे यहाँ पर एडमिशन लेना चाहता है वो उन्हीं कोर्सेज के लिए एलिजिबल रहेगा, उन्हीं सब्जेक्ट्स के लिए एलिजिबल रहेगा जो सब्जेक्ट्स उसने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े।
अब यार बच्चों ने बहुत सारे cuet में बहुत सारे अलग अलग सब्जेक्ट डोमेन जो थे वो अलग अलग फिल किए थे, है ना। और कोई बात नहीं, क्योंकि हम लोगों ने यही सोचा था कि हम लोग डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस के अंदर जाएंगे तो ये सब्जेक्ट्स का रिक्वायरमेंट पड़ेगा। बट DU ने ये आपको खास करके कह दिया है कि भाई आपके जो सब्जेक्ट्स आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े थे आप उनको यहाँ पर मैप कर दो। तो आपको एक लिस्ट जो है सब्जेक्ट्स की देखने को मिलेगी। आपने क्या करना है, आपको एक साइड सारे cuet के जो सब्जेक्ट्स हैं, आपने जो cuet में सब्जेक्ट्स के लिए थे वो, और एक साइड पे आपको आपके ट्वेल्थ का you know एक कॉलम बनाया हुआ मिलेगा। अब cuet के जो सब्जेक्ट्स है उन्हें आपको मैप करना है ट्वेल्थ के सब्जेक्ट से। तो फॉर एग्जाम्पल आपने इंग्लिश चूज किया था, आपके पास में ट्वेल्थ पे इंग्लिश था, आपने इंग्लिश सेलेक्ट कर लिया। अच्छा, अगर मान लीजिए आपने सेलेक्ट किया था कंप्यूटर साइंस, तो आपने cuet में कंप्यूटर साइंस लिया था, पर आपके पास ट्वेल्थ में कंप्यूटर साइंस नहीं था, तो आप नॉट एप्लीकेबल पे टिक कर दोगे। तो आपको जो है आपके cuet के सब्जेक्ट्स और आपके ट्वेल्थ के अंदर जो आपके पास सब्जेक्ट्स थे उनके साथ में आपको इनको मैप करना है। आपको बताना है कि ये ये सब्जेक्ट्स में मैं cuet में अपीयर हुई थी और ये ये सब्जेक्ट्स जो है मैंने ट्वेल्थ में मेरे पास थे। अब जैसे ही आप अपना ये मैपिंग कर लेते हो, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका पूरा एक डिक्लेरेशन आएगा कि आप डिक्लेयर करते हो कि आपने मैपिंग एकदम अच्छे से की है। उस डिक्लेरेशन से सीधा आप आ जाएंगे स्टेप नंबर फाइव पर। सेकंड वाला जो है आपका पेज वो खुल जाएगा, वो है प्रोग्राम एलिजिबिलिटी। अब प्रोग्राम एलिजिबिलिटी पर पहुंच के आपको आपके cuet के स्कोर्स दिखने लग जाएंगे। अब आपको cuet के स्कोर्स दिखने लग जाएंगे, वो जो अभी एनटीए ने रिलीज किए थे। एनटीए कहता है मेरा काम केवल वहीं का था, अब जाओ और जाकर यूनिवर्सिटीज का दिमाग खाओ। सो, अभी cuet के जो स्कोर्स एनटीए ने रिलीज किए थे वो स्कोर्स आपको दिखेंगे। और नीचे क्योंकि अब आपने मैपिंग कर ली है तो अब आपको नीचे एक पूरा प्रॉपर लिस्ट देखने को मिलेगा उन प्रोग्राम्स का जिन प्रोग्राम्स के लिए आप एलिजिबल हैं। तो आपको पूरा प्रॉपर लिस्ट देखने को मिलेगा उन प्रोग्राम्स का जिनके लिए आप एलिजिबल हैं। इन एडिशन टू दैट आपको ये भी देखने को मिलेगा कि ऐसे कौन से प्रोग्राम है जिनके लिए आप एलिजिबल नहीं हैं, क्योंकि आपने जो मैपिंग की है उस मैपिंग में आपने प्राइमरी जो क्राइटेरिया था वो मीट नहीं किया, तो आप अभी DU के अंदर उस प्रोग्राम के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो आपको उतना ज्यादा दिमाग और लगाना नहीं है, आपने तो बस ये देखना है कि आप कौन-कौन से प्रोग्राम्स के लिए अकॉर्डिंग टू DU एलिजिबल है। तो आपको प्रोग्राम एलिजिबिलिटी दिख गई। अब जैसे ये हो जाता है, अब आपका यहाँ से जो है वो काम आपका पूरा हो चुका है। आप आ जाते हैं प्रेफरेंस सेक्शन पे। ये प्रेफरेंस सेक्शन पे अब क्योंकि आपको आपकी प्रोग्राम की एलिजिबिलिटी पता चल गई है, कौन-कौन से प्रोग्राम्स में आप एलिजिबल हैं, तो जैसे ही आप प्रेफरेंस सेक्शन पे आते हैं तो वहां पे आपको लिस्ट ऑफ प्रेफरेंसेस देखने को मिलती है। एकदम खूब एकदम जम के आपको डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस देखने को मिलते हैं, जिसके अंदर ढेर सारे आपको देखने को मिलेंगे आ, आपके जो प्रोग्राम्स है वो, और वो प्रोग्राम्स कौन-कौन से कॉलेजेस में है, तो ढेर सारे कॉलेजेस भी आपको देखने को मिलेंगे।
अब ये सारे प्रोग्राम्स बताता है जिनके लिए आपके सब्जेक्ट्स के अनुसार आप एलिजिबल हैं, ठीक है। तो आपको सारे प्रोग्राम्स बताए जाएंगे और सारे कॉलेजेस बताए जाएंगे जो आप अपने मैपिंग के अनुसार जिनके लिए आप एलिजिबल हैं। अब वो यार वो सारे तो मेरे को नहीं करने हैं ना, तो सारे मेरे को नहीं करने तो मैं क्या कर सकती हूँ, अब मैं फिल्टर करूंगी। ऊपर मेरे पास एक फिल्टर का ऑप्शन आएगा, मैं वहां पर जाऊंगी और वहां पर मुझे एक लिस्ट ऑफ ऐसे कोर्सेज देखने को मिलेगा जिनके लिए मैं एलिजिबल हूँ। अब फॉर एग्जाम्पल मैं बीकॉम के कोर्सेज के लिए, उससे रिलेटेड कोर्सेज के लिए एलिजिबल हूँ, तो अब मैं क्या नहीं कर सकती हूँ, मैं बीए नहीं कर सकती हूँ फॉर एग्जाम्पल हिस्ट्री में, तो वो मेरे को यहाँ पर फिल्टर में भी नहीं दिखेगा। तो मैं फिल्टर पे गई, फिल्टर पे जाकर मैंने वो वाले कोर्स सेलेक्ट कर लिए उन कोर्सेज में से जिनमें मैं एलिजिबल हूँ, ऑलरेडी वही दिखेंगे, उनमें से वो वाला कोर्स मैंने पहले सेलेक्ट कर लिया जो कोर्स मैं करना चाहती हूँ। मतलब मेरे को तो वहां पे बहुत सारे प्रेफरेंसेस दिख रहे हैं, तो जो कोर्स मैं करना चाहती हूँ वो मैंने क्या किया वहां पे सेलेक्ट कर लिया। जैसे ही मैंने उस फिल्टर पे क्लिक किया, अब नीचे जो मेरे पास में ऑप्शंस आएंगे, प्रेफरेंसेस आएंगे, वहां पर मुझे वही कोर्सेज दिखेंगे जो मैं परस्यू करना चाहती हूँ अलॉन्ग विद कॉलेज। तो मेरे कोर्सेज और मैं कौन कौन से कॉलेज से उन्हें परस्यू कर सकती हूँ, अब मैं उसे आराम से देख पाऊंगी। अब मुझे क्या करना है, जैसे ही मेरे को ये लिस्ट देखने को मिल गई, अब मेरे पास ऑप्शन आएगा, मतलब मेरे पास ये सारी चीजों के साथ में ऑप्शन आएगा, तीन ऑप्शंस मेरे पास यहाँ पर स्क्रीन पे होंगे। जैसे मेरा एक प्रोग्राम है, प्रोग्राम के साथ में मेरा कॉलेज है और कॉलेज के साथ में उसी पर्टिकुलर कॉलम के अंदर मुझे तीन ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। पहला ऑप्शन होगा कि इसे अपनी प्रेफरेंस में टॉप पर ले जाओ, दूसरा ऑप्शन होगा कि आप इसे अपनी प्रेफरेंस में नीचे लेके आओ, और तीसरा आपके पास जो ऑप्शन होगा वो होगा आप इसे अपना एक नंबर अलॉट कर दो। तो ये ऊपर नीचे ये सब तो छोड़ो, आपको क्या करना है, आपको उसको अपना एक नंबर अलॉट कर देना है। तो जैसे मान लो मेरे को कॉमर्स के कोर्सेज से मैं उनमें एलिजिबल हूँ और मेरा वही प्रोग्राम था, तो मेरा सबसे पहला जो प्रेफरेंस रहेगा वो एसआरसीसी रहेगा। तो मैंने क्या किया, मैंने सबसे पहले देखा कि मेरा प्रोग्राम कहाँ पर है, मुझे दिख गया बीकॉम, बीकॉम ऑनर्स, और जैसे मैंने वो देखा मेरे पास एसआरसीसी का ऑप्शन आ रहा था, मैंने एसआरसीसी को नंबर वन अलॉट कर दिया। तो मेरी प्रेफरेंस में अब मेरी प्रायोरिटी में वो नंबर वन पे जा चुका है। ऐसे ही फिर मेरे को बाकी सारे कॉलेजेस वहां पर दिखते रहेंगे और उन कॉलेजेस के अकॉर्डिंग नंबर टू, नंबर थ्री, नंबर फोर मैं उसको अलॉट करती रहूंगी। सो, यहाँ पर मैंने अलॉट कर दिया प्रेफरेंस नंबर। यहाँ पे एक प्रो टिप जो मैं आपको देना चाहूंगी और delhi university भी चीख चीख के कह रहा है वो ये है कि आपको बहुत एकदम जी भर के जितने भी आप प्रेफरेंसेस फिल कर सकते हो ना, आपको उतने प्रेफरेंसेस फिल करने चाहिए। तो आप जितने प्रेफरेंसेस फिल कर सकते हो उतने प्रेफरेंसेस यहाँ पर फिल करने की कोशिश करो, आ, अपने कॉम्बिनेशंस फिल करने की कोशिश करो, क्योंकि इससे आपके सिलेक्शन के चांसेस और ज्यादा बढ़ जाते हैं।
फाइनली आप प्रीव्यू प्रेफरेंसेस पे जाएंगे एंड सबमिट कर देंगे और इससे आपका प्रेफरेंसेस जो है वो फाइनली अब सबमिट हो गए। तो अब आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपने अपने प्रेफरेंसेस सबमिट कर दिए। देखो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आपने अभी के अभी प्रेफरेंसेस भर दिए तो आपको सबसे पहले एडमिशन मिल जाएगा, और मैंने, मैं एकदम लेट लतीफ हूँ, मैंने 9 तारीख को प्रेफरेंसेस भरे तो मुझे अब कुछ एडमिशन नहीं मिलेगा। ये स्कोर्स के बेसिस पे हो रहा है। तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि 9 तारीख तक का तो 10 तारीख तक का तो इंतजार नहीं करना है हमें, हमें ये जरूर करना है कि एकदम सोच समझ के अपने प्रेफरेंसेस को भरना है, क्योंकि आप जिस प्रायोरिटी में, जैसे जिस लिस्ट में, जिस नंबर पे इसे रखेंगे उसी के अकॉर्डिंग कहीं ना कहीं आपको, आपके कॉलेजेस मिलेंगे। सो मेक श्योर कि वहां कोई गलती ना हो। सो ये 9 स्टेप का प्रोसीजर आपके प्रेफरेंसेस को फिल करने का। आई होप आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा। अगर हाँ तो बिल्कुल इसे लाइक कर दीजिएगा और अपने DU वाले फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा जो DU जाना चाहते हैं, DU एम कर रहे हैं। और बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि मैं आपको इस चैनल पर मिलती रहूंगी और सारे अपडेट्स के साथ में। So I see you in my next. Bye bye, take care.